हेलो दोस्तों स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल जीके बैट्स में दोस्तों आज के हम इस वीडियो में प्रमुक आनवानसिक रोगों को ट्रिक से याद करेंगे अगर आपको हमारा वीडियो यूसफुल लगे तो इसे लाइक और से जरू करें और जो दोस्त मेरे चैनल पर नए हैं वो प्लीज चैनल को सस्क्राइब जरू करें और साथ मैं बैल आइकान जरू प्रेस करें तो चलिए फ्रेंड्स देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले दोस्तों हमें प्रमुक आनवांसिक रोगों को याद करने के लिए हमें एक ट्रिक बट कहीं पड़ा है यह याद रखना है क्या है दोस्तों बट कहीं पड़ा है यह याद रखना है तो बा से हो जाएगा बनांदता, ता से हो जाएगा तरनार सिंड्रॉम, का से हो जाएगा क्लीने फैलिटार सिंड्रॉम, ही से हो जाएगा हीमोफीलिया, पा से हो जाएगा पटाउ सिंड्रॉम और डा से हो जाएगा डाउन सिंड्रॉम तो दोस्तों ये प्रमुख आन्वानसिक रोग है दोस्तों बासे हो जाएगा बनांधता बनांधता रोग दोस्तों इसमें क्या होता है दूसरा है दोस्तों टर्नर सिंड्रॉम तरनर सिंड्रॉम में दोस्तों इस्तरियों की जो गुर्ण सूत्रों की जो संख्या है वो 45 रह जाती है ठीक है दोस्तों नेक्स्ट दोस्तों क्लीने फेल्टर सिंड्रॉम दोस्तों यह रोग पुरसों का आनुवांसिक रोग है इसमें गुड़ सूत्रों की संख्या दोस्तों एक जादा यानि 47 हो जाती है ओके दोस्तों नेक्स्ट दोस्तों ही से हीमोफीलिया हीमोफीलिया रोग में दोस्तों रक्त का थक्का नहीं बनता है और नेक्स्ट दोस्तों पटाव सिंड्रॉम पटाव सिंड्रॉम का जो रोगी होता है उसका हूपर का जो होट होता है दोस्तों वो कटा या फटा होता है तो वो है पटाव सिंड्रॉम होता है, नेक्स्ट दोस्तों डा से डाउन सिंड्रॉम, डाउन सिंड्रॉम में दोस्तों रोगी कैसा होता है, मंद बुद्धी का होता है, आखें उसकी टेड़ी होती है, जीव मोटी होती है, तता अनियमेत सारी रिक धाचा होता है, तो दोस्त नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं तब तक के लिए थेंक्यू सो माच बाई बाई